बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। लास्ट लेक्चर में जो है वो हमने <clears throat> vaucheria की वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन और जनरल जो था ये Xanthophyta का वो पढ़ लिया था। आज हम इसकी Sexual reproduction जो है वो स्टार्ट करेंगे। vaucheria जो है इसमें एडवांस टाइप की Sexual reproduction पाई जाती है, इस वजह से इस, जिसको ओगैमस कहा जाता है। vaucheria homothallic होता है। मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है वो एंथ्रीडिया और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ओगोनिया कहलाते हैं। ओगोनिया जो है वो साइज़ में लार्जर होंगे, सेसाइल और स्टॉक्ड होते हैं। सेसाइल का मतलब या तो वो मूव नहीं कर सकते एक ही जगह पे, विदाउट स्टॉक होंगे, ठीक है, और या फिर स्टॉक्ड होंगे और स्पेशल ब्रांचेस पे वो ग्रो कर रहे होते हैं। ओगोनिया की बात हो रही है। एंथ्रीडियम के बारे में देखते हैं कि मेच्योर एंथ्रीडियम जो है वो स्टॉक्ड होगा और सिलेंड्रिकल ट्यूबुलर हुक शेप होगा। और एंथ्रीडियम की डेवलपमेंट ओगोनियम की डेवलपमेंट से पहले स्टार्ट हो जाती है। एंथ्रीडियम जो है वो क्लब शेप होगा, ये एपेक्स ऑफ शॉर्ट ब्रांचेस जो है उसके अपर साइड पे ग्रो कर रहा होगा। एक सेप्टम जो है वो फिलामेंट का जो बिल्कुल स्टार्ट वाला एपेक्स वाला पोर्शन है उसके नीचे एक सेप्टम सा लग जाएगा और वो वाला जो पोर्शन है वो एंथ्रीडियम के तौर पे ग्रो करना शुरू कर देगा। ये शुरू में जो है वो protoplast of antheridium is divided into many uninucleate parts, उसको बहुत ज़्यादा यूनिन्यूक्लिएट पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता है और हर पार्ट जो है वो एंथेरोज़ॉइड के तौर पे वर्क करना शुरू कर देता है। फ्लैजेला जो है वो अनइक्वल साइज़ के होते हैं इसमें, और एपिकल पोर जो है वो एंथ्रीडियम की टिप पे डेवलप होता है, एंथेरोज़ॉइड वहाँ से बाहर निकल आते हैं उस पोर के ज़रिए। ओगोनियम जो है उसकी डेवलपमेंट एंथ्रीडिया के करीब ही एक ही फिलामेंट पे स्टार्ट होती है, ठीक है, इसीलिए इसको हम लोग होमोथैलिक भी कहते हैं। और डेवलपमेंट ऑफ एंथ्रीडियम ओगोनियम जो है वो एंथ्रीडियम की डेवलपमेंट के बाद में स्टार्ट होती है। ओगोनियम जो है वो भी शॉर्ट स्टॉक की लेटरल ब्रांच पे ग्रो कर रहा होता है। ये ब्रांचेस एंथ्रीडियम के ओगोनियम की बात हो रही है कि ओगोनियम एंथ्रीडियम के नियर वाली जो ब्रांच है उसी पे ग्रो करेगा और इसमें भी जो है वो bulge is produced in the filament. Filament में एक बल्ज के तौर पे एक साइड साइटोप्लाज्म एक साइड पे मूव कर जाता है और बल्ज सा बन जाता है, ठीक है, और वो सेल सेप्टम के ज़रिए सेपरेट हो जाता है और वो ओगोनियम के तौर पे उसकी डिवीजन स्टार्ट हो जाती है, ओगोनियम बन जाता है और ग्लोबोज शक्ल का जो है वो हो जाता है। मल्टी न्यूक्लिएट प्रोटोप्लास्ट ऑफ ओगोनियम का जो है वो सिंगल सेल में चेंज हो जाता है जो कि ओस्फीयर कहलाता है, ठीक है, या तो एग सेल उसको कहते हैं या फिर ओस्फीयर कहते हैं। प्रोटोप्लास्ट जो है वो उसमें कन्वर्ट हो जाता है ओगोन ओस्फीयर में, और उसमें सिर्फ एक न्यूक्लियस जो है वो रह जाता है। पहले वो मल्टी न्यूक्लिएट होता है, बाद में वो जब ओस्फीयर बन जाता है तो वो सिर्फ एक न्यूक्लियस उसमें रह जाता है और उसकी ओगोनियम की वॉल पे एक पोर बन जाता है जहाँ से एंथेरोज़ॉइड ने एंटर होना है। फिर फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है। बहुत सारे एंथेरोज़ॉइड्स जो हैं वो ओगोनियम के अंदर उसी पोर से एंटर होते हैं। आ, लेकिन उनमें से सिर्फ एक जो है वो फ्यूज़ होता है ओगोनियम ओस्फीयर के साथ। फ्यूज़ होने के बाद ओस्फीयर जो है वो जाइगोट के बन जाता है और जाइगोट के गिर्द जो है वो थिक वाल बन जाती है और वो ओस्पोर में कन्वर्ट हो जाता है। ओस्पोर की फिर बाद में जर्मिनेशन हो जाती है। ओस्पोर जो है वो अनफेवरेबल कंडीशन में रेस्ट की फॉर्म में रहता है और जैसे ही कंडीशन फेवरेबल होती है तो ओस्पोर जो है वो जर्मिनेट करके न्यू फिलामेंट बना देता है। तो इस तरह से इसमें Sexual reproduction कंप्लीट होती है। अब हमारी नेक्स्ट डिवीजन जो है बेसिलेरियोफाइटा, ये स्टार्ट हो रही है। बेसिलेरियोफाइटा को डाई एटॉम्स भी कहते हैं। इनके अकरेंस में ये एक्यूटिक होते हैं। इसके अलावा ये मरीन और फ्रेश वाटर दोनों तरह के जो इन्वायरमेंट हैं उनमें रह सकते हैं। ये जो है ब्राउनिश स्कम बनाते हैं पॉन्ड या मड की सरफेस के ऊपर, क्योंकि ये ब्राउनिश कलर के होते हैं तो ब्राउनिश स्कम सा बना देते हैं ये उसके ऊपर। इसके अलावा डाइटॉम्स जो हैं वो स्प्रिंग में और ऑटम के जो मंथ्स हैं उनमें अबंडेंट होते हैं। वेजिटेटिव स्ट्रक्चर जो है इनके डाइटॉम्स यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, कॉलोनीज बनाते हैं और म्यूसिलेजनस कवरिंग होती हैं, जिनकी वजह से कॉलोनी के म्यूसिलेजनस मटेरियल से हर सेल रिलीज़ कर रहा होता है, जिसकी वजह से कॉलोनी के सेल एक दूसरे से चिपके रहते हैं। ज़्यादातर जो है वो नॉन मोटाइल होते हैं। इनमें करेक्टरिस्टिक क्रीपिंग मूवमेंट होती है। क्रीपिंग मूवमेंट मोटाइल ऑर्गन इनमें कोई नहीं होता, ना ही फ्लेजेला वगैरह होते हैं। तो क्रीपिंग मूवमेंट जो है वो साइटोप्लाज्मिक मूवमेंट की वजह से होती है, यानी साइटोप्लाज्म जिस साइड पे बह जाता है इनकी बॉडी भी उसी साइड पे मूव कर जाती है। नेक्स्ट जो है वो सेल वॉल एंड वॉल्व्स हैं। सेल वॉल जो है इसकी पैक्टिक सब्सटेंसेस से बनी होती है। डाइटॉम्स की जो सेल वॉल है वो पैक्टिक सब्सटेंसेस से बनी होती है। और आपने ये एफएससी में भी पढ़ा था कि डाइटॉम्स जो है वो एक दूसरे के ऊपर के दो वॉल्व, बॉडी जो है वो दो वाल्व की शक्ल में होती है, एक अपर हाफ एक लोअर हाफ, और वो दोनों एक दूसरे के ऊपर ऐसे पड़े होते हैं जैसे दो पेट्री डिशेज एक दूसरे के ऊपर रखी होती हैं, ठीक है। एक तो इनकी सेल वॉल जो है वो पैक्टिक सब्सटेंसेस से बनी होती है, दूसरा इसमें सिलिका की इम्प्रेग्नेशन भी होती है, जिसकी वजह से जो सेल वॉल है वो बहुत हार्ड होती है। सेल वॉल इनकी जो वॉल है उस वो दो हाफ्स पे, जिनको वॉल्व्स कहते हैं, उस पर मुश्तमिल होती है, और वो दोनों वाल्व एक दूसरे को ऐसे ओवरलैप करते हैं जैसे पेट्री डिश को एक दूसरे के ऊपर रखा जाता है। तो इनके जो मार्जिन्स हैं ओवरलैपिंग के दौरान इनके मार्जिन्स जो हैं वो अच्छी तरह से कवर हो जाते हैं। एक कनेक्टिंग बैंड इनको कवर करता है जिसको कहते हैं सिंगुलम। कनेक्टिंग बैंड जो कि डाइटॉम्स के जो मार्जिन्स हैं उनको कवर कर रहा होता है उसको सिंगुलम कहते हैं। टू वाल्व्स जो हैं अपने इनर प्रोटोप्लास्ट के साथ फ्रुस्टल्स कहलाते हैं। ये अपने स्टूडेंट्स वर्ड याद रखने हैं, सिंगुलम, फ्रुस्टल्स। उसके बाद जो आउटर लार्ज वॉल्व है, लार्ज इन दोनों में से जो लार्ज वॉल्व होगा और बाहर वाली साइड पे होगा उसको कहेंगे एपिथेसिया, एपिथिका, और जो अंदर वाला वॉल्व होगा और जो स्मॉलर होगा उसको कहेंगे हाइपोथिका। सेल जो है वो म्यूसिलेजनस लेयर ने सेल को कवर किया होता है। Surface of wall has minute pore और पिट्स। जो वॉल्स की सरफेस है उसमें छोटे छोटे पिट्स होंगे या पोर्स होंगे।
और उसमें करेक्टरिस्टिक मार्किंग होंगी। मार्किंग फ्री एरिया जो है वो एक्सियल फ़ील्ड कहलाता है और मार्किंग जो है वो लीनियर रो में अरेंज होती हैं। या फिर इसमें लॉन्गिट्यूडनल स्लिट जिसको रेफी भी कहते हैं वो मौजूद होता है, ठीक है। एक्सियल फ़ील्ड जिसमें रेफी नहीं होता उसको सोडो रेफी कहते हैं। रेफी जो है वो थ्रू आउट लेंथ कंटिन्यूस रहता है, वो कंटिन्यूस नहीं होता। एक सर्कुलर थिकनिंग जो कि सेंट्रल नोड्यूल कहते हैं सेंटर में, वो बनाता है raphe. Similar thickening is also present at the outer end of the raphe. उसके बाद जो है वो रेडियल सिमेट्री इसकी होती है और बायलैटरल सिमेट्री। मार्किंग जो है उसकी सरफेस पे, डायटॉम्स की सरफेस पे जो मार्किंग होती है उसको हम दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं उसकी बुनियाद पे। एक तो रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं और दूसरे बायलैटरली सिमेट्रिकल होते हैं। इसमें जो है markings radial symmetrical symmetrical pattern में अरेंज होती है। डायटॉम्स जो हैं वो इस वजह से सर्कुलर हो जाते हैं, यानी रेडियल सिमेट्री होती है मार्किंग्स की, और जो शो होती हैं उसकी सरफेस पे, वॉल्व की सरफेस पे जो मार्किंग होती है उसकी बुनियाद पे उनकी रेडियल सिमेट्री होती है, ठीक है। ये आपको फिगर में शो कर देते हैं ज़रा, यहाँ पे अगर फिगर नज़र आ रही हो इनकी तो ये ए वाली जो फिगर है ये रेडियल सिमेट्री वाली मार्किंग है, ठीक है, और बी वाली जो फिगर है वो बायलेटरल सिमेट्री वाली मार्किंग है। तो इस तरह के जो डायटॉम्स हैं उनको कहते हैं सेंट्रेल्स, और ऐसे डायटॉम्स जिनकी मार्किंग लेटरल सिमेट्री वाली हो वो बोट शेप स्ट्रक्चर बनाते हैं और उनको कहते हैं पिनेल्स। सेल स्ट्रक्चर जो है डायटॉम्स का, उनमें वैक्यूल प्रेजेंट होते हैं साइटोप्लाज्म के अंदर, एक या एक से ज़्यादा क्रोमेटोफोर्स होंगे, सिंगल न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में माइटोसिस डिवीजन होती है, स्पिंडल फाइबर्स जो हैं वो सिलेंडर की फॉर्म में अरेंज होते हैं, क्रोमोसोम्स जो हैं वो मेटाफेज में इक्वेटोरियल रिंग बनाते हैं, पायरेनाइड जो है वो नहीं प्रेजेंट होते और स्टार्च भी एब्सेंट होती है। पिगमेंट इनमें जो गोल्डन ब्राउन पिगमेंट जिसको डाई एटोमाइन कहते हैं वो मौजूद होता है, जिसकी वजह से ये ब्राउन कलर के होते हैं। डायटॉम्स जो हैं डायटोमाइन होता है इनमें और पिंक कलर के ही होते हैं। Chlorophyll A, chlorophyll B, carotene, xanthophyll ये भी होते हैं। रिजर्व फूड मटेरियल जो है वो फैट ड्रॉपलेट है। इसके अलावा क्राइसोलेमिने लेमिनेराइन जो है ये भी एक रिजर्व फूड मटेरियल इनमें मौजूद होता है। डायटोमेशियस अर्थ जो है फ्रुस्टल्स जो कि डेड डायटॉम्स के होते हैं वो पॉन्ड, सी या लेक की सरफेस पे जो है वो आ जाते हैं डेथ होने के बाद उनकी, और वो एक ब्राउन कलर का जो है वो स्ट्रक्चर सा या एक ऐसी अर्थ टाइप बना देते हैं जिसको डायटोमेशियस अर्थ कहते हैं। डायटोमेशियस अर्थ के बहुत सारे कमर्शियल फ़ायदे हैं। डायनामाइट की मैन्युफैक्चर में, पॉलिशेज़ में, टूथपेस्ट में, इसके अलावा बॉयलर्स और फर्नेसेस जो हैं उनमें इंसुलेटर के तौर पे ये डायटोमेशियस अर्थ जो है वो इस्तेमाल होती हैं।
वेजिटेटिव प्रोपेगेशन जो है वो इनमें डाइटॉम्स में सिंपल डिवीजन के ज़रिए होती है। माइटोसिस न्यूक्लियर डिवीजन जो है वो माइटोसिस के ज़रिए होती है और सेल जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। हर हाफ जो है वो each half receive one half of the parent cell और वो जो हाफ है वो नया वाल्व बना लेता है। इस तरह से इनमें जो है वो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन होती है। ऑक्सोस्पोर फॉर्मेशन जो है, Sexual reproduction जो है वो ऑक्सोस्पोर फॉर्मेशन से होती है। ऑक्सोस्पोर ग्रो करके नए सेल बना देता है। फर्स्ट डिवीजन जो है वो मियोटिक होती है और चार न्यूक्लियाई प्रोड्यूस होते हैं। ऑक्सोस्पोर जो है वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बनते हैं। ये टोटल यहाँ पे जो है स्टूडेंट्स ऑक्सोस्पोर की फॉर्मेशन के तरीके दिए हुए हैं, पाँच छः दिए हुए हैं। Two smaller individual acts as gamete, they conjugate with each other and produce single auxospore. दो स्मॉलर इंडिविजुअल जो होंगे डाइट इनके फाइलम डिवीजन बेसिलेरियोफाइटा के, वो गैमेट्स के तौर पे आपस में फ्यूज़ कर जाएंगे और ऑक्सोस्पोर बना देंगे। इसके अलावा टू वेजिटेटिव सेल जो है वो फोर गैमेट्स प्रोड्यूस करेंगे, वो भी फ्यूज़ करके ऑक्सोस्पोर बना देंगे। सिंगल सेल जो है वो दो गैमेट्स बनाएगा और वो ऑक्सोस्पोर बन जाएंगे। तो ये ऑक्सोस्पोर बनने के मुख्तलिफ तरीके हैं। उसके बाद है स्ट्रेटोस्पोर फार्मेशन। स्ट्रेटोस्पोर को एंडोस्पोर या सिस्ट भी कहते हैं। इसकी थिक वाल होती है। कुछ डाइटॉम्स में ये स्ट्रेटोस्पोर बन रहा होता है, ठीक है। This this wall has also has overlapping, इनकी जो वॉल है उनमें भी ओवरलैपिंग होती है, लेकिन उनकी जो इनकी जो मार्किंग है वो वेजिटेटिव सेल से डिफरेंट होती है। इसके बाद डाइटॉम्स की कमर्शियल इंपॉर्टेंस। डाइटॉम्स जो है वो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स कहलाते हैं। ये मेरीन इन्वायरमेंट में सबसे ज़्यादा फोटोसिंथेसिस यही कर रहे होते हैं। फूड का सोर्स है, ठीक है, मेरीन फिशेस का और मेरीन एनिमल्स के फूड का सोर्स है। इसके अलावा जो डाइटॉम्स की बॉडीज़ होती हैं इलेवन परसेंट ऑयल बनाती हैं। इस वजह से समझा जाता है कि जो ज़ेर ज़मीन समुंदर है उसमें बहुत ज़्यादा ये रिच है, फॉसिल फ्यूल रिच है जो ओशन बेड है, वो डाइटॉम्स की वजह से ही समझा जाता है। डायटोमेशियस अर्थ के बहुत सारे कमर्शियल पर्पसेज आपने पहले भी पढ़ लिए कि ये पॉलिश में, टूथपेस्ट में, फायर प्रूफ मटेरियल में, एब्जॉर्बेंट के तौर पे और वेट ब्रिक्स जो है वो इससे तैयार की जाती हैं। अब इसकी जो टाइप पिनोलेरिया है ये हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। आज वाला लेक्चर हम यहीं पे ख़त्म।